Hello everyone, welcome to the study concept. Computer GK की ये फर्स्ट सीरीज है और पहले पार्ट में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एमसीक्यू पार्ट वन है ये, और ये जो कंप्यूटर का जीके पार्ट है ये सभी एग्जाम्स में आता है, चाहे यूपीएससी हो, MPPSC, आरबीआई या फिर जो भी vyapam के एग्जाम है, सभी में कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चंस बनते हैं। तो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि इन सभी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो ये साबित होने वाला है। तो सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो को आखिरी तक देखें और this is the first part. तो लगातार ये जो एमसीक्यू सीरीज है ये चलती रहेगी। तो लगातार मेरे इस सीरीज को देखने के लिए आप स्टडी कॉन्सेप्ट चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि जितने भी वीडियोज हैं उनके नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलेंगे और आप आ, मेरे सारे वीडियोज लगातार देख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट पार्ट computer GK का, और इसमें इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चंस मैंने कवर किए हैं। मतलब हर वीडियो में आपको 25 25 क्वेश्चंस मिलने वाले हैं जो कि Computer GK से रिलेटेड होंगे। ठीक है, तो वीडियो को आप अच्छा लगे आपको तो वीडियो को आप लाइक करना ना भूलें, लाइक बटन दबाएं, साथ ही साथ में वीडियो को आप शेयर भी करें अपने सभी ग्रुप्स में, जिससे कि अन्य स्टूडेंट्स जो कि इन सभी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं वो भी Computer GK की इस एमसीक्यू सीरीज को देख पाएं। तो चलिए शुरू करते हैं Computer GK का पहला पार्ट, जिसमें कि मैंने 25 क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लेकर आया हूं। ये रहा पहला क्वेश्चन आपके सामने, कंप्यूटर के आविष्कार कौन थे, आविष्कारक। देखिए बिल्कुल बिगनिंग से हम इसको चालू कर रहे हैं जिससे कि आपको कंप्यूटर का हर क्वेश्चन इसमें कवर हो पाए। तो कंप्यूटर के आविष्कारक कौन थे, ये ऑप्शन है आपके सामने, Von Neumann, J J S Kalby, Charles Babbage या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से कौन सा उत्तर सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें से कई लोगों को, कई स्टूडेंट्स को पता भी होगा, बिल्कुल बता पाएंगे। तो आप कमेंट करके ये जरूर बताएं, सारे क्वेश्चंस के जवाब दें, जिससे कि आपका कंप्यूटर का जो जीके है उसमें आपका एक्सेलरेशन बढ़ेगा और हर क्वेश्चन का जवाब करेंगे तो पॉजिटिवनेस भी आएगी आपके आंसर देने में। तो इसका जो सही उत्तर है वो है Charles Babbage. This is the correct answer. ये इसका सही उत्तर हो जाएगा क्योंकि चार्ल्स बेबेज ने ही कंप्यूटर का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने, सबसे पहला कंप्यूटर का नाम क्या था? जो सबसे पहला कंप्यूटर आया था उसका नाम क्या रखा गया था? ये ऑप्शन है आपके सामने, आर्टरीज, एन ई एन आई ए सी या फिर टेंडी या फिर नोवेला। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या होगा? आप में से किसी को मालूम है तो कमेंट करके बताएं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है सेकंड वाला, क्या, ई एन आई ए सी। तो this is the correct answer. इसको आपको याद रखना है क्योंकि कई बार एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कंप्यूटर जो पहला कंप्यूटर बना था उसका नाम क्या रखा गया था, तो वो है ई एन आई ए सी। तो this is the correct answer. लीजिए अगला क्वेश्चन आ गया, आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई थी? सबसे पहले जो आधुनिक कंप्यूटर था उसकी खोज कब की गई थी? ये आपके सामने पूरे ईयर्स दिए हुए हैं, 1949, 1951, 1946 या 1947। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या होगा? अगर आप में से किसी को पता है तो कमेंट करके बताएं। इसका जो आंसर है वो है This is the correct answer, ठीक है ना। आधुनिक कंप्यूटर की सबसे पहले खोज हुई थी वो 1946 में की गई थी। लीजिए अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने, कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब आई थी? जो एकदम ग्रेट रेवोल्यूशन जो हुआ था डेवलप, वो कब हुआ था? ये ऑप्शन है आपके सामने, 1977, 2000, 1955 या 1960। तो कौन सा आंसर सही होगा मेरे विद्यार्थियों, मेरे स्टूडेंट्स, बताइए इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है 1960, this is the correct answer. 1960 में कंप्यूटर के क्षेत्र में ग्रेट रेवोल्यूशन डेवलप हुआ था, ठीक है। ये आपको याद रखना है। इसी तरीके से सारे questions from the beginning I have been started, तो आपको कंप्यूटर्स के एक एक पार्ट के बारे में धीमे धीमे करके जो क्वेश्चन सीरीज के 25-25 क्वेश्चन आएंगे वो धीमे धीमे करके सारे आगे के भी पार्ट आपको कवर होंगे। तो from the beginning I have been started that MCQ series. तो आपको हर वीडियो को लगातार देखना है और वीडियो अगर पसंद आ रहा है आपको तो वीडियो को लाइक और शेयर करते जाना है। साथ ही साथ में मेरे स्टडी कॉन्सेप्ट चैनल को जो भी नए स्टूडेंट जुड़ रहे हैं वो इसको सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में। ऑल नोटिफिकेशन का एक रेडियो बटन होगा, उसको आपको टिक करना है, then you will get 100% all notifications of the all videos of my channel. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये आ गया अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? हिंदी में कंप्यूटर को क्या बोलते हैं ये पूछा गया है। तो इसका जो आंसर है बताइए क्या है? गणना करने वाला, संगणक करने वाला, हिसाब लगाने वाला या फिर परगणिक। तो इसका आंसर क्या होगा आप मुझे बताएं, इसका आंसर क्या है? हिंदी में उसको क्या बोलते हैं ये पूछा गया। तो हिंदी में बोलते हैं संगणक। कंप्यूटर को जो बोलते हैं हिंदी में वो संगणक बोलते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड वाला इसका सही उत्तर हो जाएगा। लीजिए अब अगला क्वेश्चन आ गया, छठवां क्वेश्चन, कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बताइए। 5 दिसंबर को, 14 दिसंबर को, 22 दिसंबर को या फिर 2 दिसंबर को। कंप्यूटर का जो साक्षरता दिवस है कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है 2 दिसंबर। तो इसका सही उत्तर फोर्थ वाला सही है, ध्यान रखिएगा। सिंगल है, बिल्कुल फटाफट मैं क्वेश्चंस कवर कर रहा हूं, इनको आपको सिंगल लाइन में याद रखना है। कंप्यूटर साक्षरता दिवस मतलब 2 दिसंबर को मनाया जाता है ये। लीजिए अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने, सीपीयू का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of CPU? Central processing unit, central problem unit, central processing union या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो विद्यार्थी बिल्कुल पढ़ रहे हैं कंप्यूटर के बारे में जानते हैं, फट से बता सकते हैं इसका आंसर। तो इसका आंसर क्या है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। वेरी सिंपल क्वेश्चन। तो from the beginning I have been started, तो not to worry about it, you will get lot of questions with the extraordinary level also, ठीक है। तो आपको इसका फुल फॉर्म मालूम पड़ गया, central processing unit, C for central, P for processing and U for unit, यह है सीपीयू का फुल फॉर्म। लीजिए अगला क्वेश्चन आ गया आठवां, इनमें से कौन सर्च इंजन नहीं है, यानी कि कौन सा जो ऑप्शन दिया है इसमें से सर्च इंजन नहीं है ये बताना है। गूगल, याहू, बायडू या फिर वुल्फॉर्म अल्फा। तो इसमें से कौन सा उत्तर सही होगा बताइए आप लोग। तो इसका जो सही उत्तर है वो Wolfram Alpha, this is the correct answer, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो ये सर्च इंजन नहीं है, बाकी गूगल, याहू और बायडू ये सर्च इंजन है।
चलिए क्वेश्चन पे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ Unacademy के Free Plan के बारे में। अब आप Unacademy में फ्री में भी पढ़ाई कर सकते हैं। Unacademy में आप MPPSC और vyapam के सारे एग्जाम्स की प्रिपरेशन फ्री में भी कर सकते हैं। आपको करना क्या होगा उसके लिए आपको रेफरल कोड का यूज करना पड़ेगा। रेफरल कोड क्या है? HARDYALKUSHWAHA, ये आपको कैपिटल में यहाँ पे दिखा हुआ दिख रहा है। तो इस तरीके से मोबाइल में आपको रेफरल कोड एंटर करना है और अनलॉक करना है, ठीक है। इसमें आपको क्या-क्या मिलेगा ये मैं आपको आगे बताता हूँ। देखिए, benefit of the free plan, 500 से अधिक यहाँ पर Free Live classes आपको हर हफ्ते मिलने वाली है, जिसमें कि आपको पूरे के पूरे डाउट क्लियर होंगे, डाउट क्लियरिंग के सेशन चलेंगे और साथ में नोट्स भी आपको प्रोवाइड कराएंगे जो कि Unacademy में टॉप एडुकेटर्स जुड़े हुए हैं, ठीक है ना। यहाँ पर 50 से अधिक टॉप एडुकेटर्स मध्य प्रदेश को पढ़ाने के लिए आपको मिलेंगे, ठीक है ना। Daily and weekly free live mock test भी यहाँ पर कंडक्ट किया जा रहा है और साथ ही साथ में वो सभी Free Mock Test को यहाँ पर पेपर एनालिसिस भी किया जाएगा, जो कि वहाँ पे जुड़े हुए टॉप एडुकेटर्स आपको करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर 4 डिफरेंट एग्जाम्स की तैयारी करवाई जाएगी फ्री में, वो है MPPSC, Prelims, Madhya Pradesh police constable और mpsi। देखिए 4 नहीं है, यहाँ पे 3 है, ठीक है ना। टोटल जो एग्जाम है अभी 3 एग्जाम है। एक एग्जाम और था यहाँ पर, वो था madhya pradesh Jail Prahari, ठीक है ना। जेल प्रहरी का एग्जाम खत्म हो गया है अभी, तो जेल प्रहरी की भी आपको साइमल्टेनियसली तैयारी की जाती है, क्योंकि पूरे के पूरे जो कंटेंट है वो मध्य प्रदेश की पूरी की पूरे एग्जाम्स की, जो भी एग्जाम है मध्य प्रदेश के सारे एग्जाम्स की तैयारी यहाँ पर आपको लाइव फ्री में मिलने वाली है तीनों चारों की, ठीक है। और यहाँ पर Free Live Quiz 20,000 से अधिक यहाँ पर फ्री क्विज भी मिलने वाले हैं, जिसमें कि सारे के सारे सब्जेक्ट कवर होने वाले हैं। और क्या मिलने वाला है? Daily T20 Free Test series, जिसमें कि 20 क्वेश्चंस 20 मिनट में, Monday to Saturday 8 PM followed by the paper analysis session, यानी कि 8 बजे से रोज आपको मंडे टू सैटरडे यहाँ पर टी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज मिलने वाली है, जिसमें कि 20 क्वेश्चंस 20 मिनट में हल करने हैं और उसके बाद में इसका पेपर एनालिसिस भी आपको टॉप एडुकेटर दिलवाएंगे। टॉप एडुकेटर कौन कौन से हैं यहाँ पर अपने पास में, ये अपन देख लेते हैं। मध्य प्रदेश में Unacademy से जुड़े हुए शुभम गुप्ता जी, पवन चौधरी, अभिषेक कुमार सिंह जी, ठीक है ना। ये सारे 6 से 8 साल तक का इनको इससे ज़्यादा का ही एक्सपीरियंस है, यानी कि एट प्लस ईयर का एक्सपीरियंस रखते हैं सारे के सारे टॉप एडुकेटर्स। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर आपको फ्री में जो भी आपको यहाँ पर एजुकेशन मिलने वाली है वो किस लेवल की मिलने वाली है। यहाँ पर आपको geography, polity, current affairs Shubham Shubham Gupta ji देने देंगे आपको। पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी इसकी क्लास पवन चौधरी जी लेने वाले हैं। अभिषेक कुमार सिंह जी ये पॉलिटी, current affairs और इकोनॉमी की क्लास आपको लेने वाले हैं। अन्य टॉप एडुकेटर्स हरि सिंह राजपूत जी, अमित शुक्ला जी, रूप सिंह जी। Computers, polity, history Amit Shukla ji देंगे आपको। ज्योग्राफी, हिंदी और एमपी हिस्ट्री और एमपी जीके, एमपी हिस्ट्री और जीके हरि सिंह राजपूत जी। इस तरीके से ये सारे टॉप एडुकेटर्स आपको लगातार आपको मध्य प्रदेश के एग्जाम्स में हेल्प करने वाले हैं फ्री क्लास में। गरिमा सिंह जी, प्रमोदा राणा जी, राहिल राहुल कुरैशी जी, साहिल कुरैशी जी, तो ये सभी आपको अच्छे खासे एक्सपीरियंस्ड टीचर आपको मिलेंगे जो कि आपको वो सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाएंगे जो कि आपके MPPSC और vyapam के एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सारी की सारी फ्री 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 यानी कि फ्री क्लासेस में आपको वो सारे के सारा कंटेंट मिलने वाला है। ठीक है, daily watch daily free live classes, interact with the top educators. Free live class मिलने वाली है। उस लाइव क्लास में आप जो भी टॉप एडुकेटर्स आपको पढ़ाएगा उससे आप इंटरेक्ट करेंगे, यानी कि आपके मन में जो भी डाउट हैं, ठीक है ना, क्वेश्चंस किए जाएंगे, क्वेश्चंस के आंसर आप देंगे। If you have some doubt related to the some part of the questions you can ask directly, आप सीधे के सीधे उनसे क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं ना। Free live classes top educators कौन कौन सी, MPPSC, MP police, MPSI और MP Jail Prahari, इन सभी के लिए आपको यहाँ पर फ्री क्लास मिलने वाली है, ठीक है ना। और साथ में आपको सीधे के सीधे टॉप एडुकेटर से इंटरेक्ट करने का भी यहाँ पर मौका मिलने वाला है, वो भी फ्री में, ठीक है। फ्री मॉक टेस्ट सीरीज भी यहाँ पर कंडक्ट होने वाली है। किसके लिए? MPPSC 2023, यानी कि MPPSC की Prelims की तैयारी आप यहाँ पर आराम से कर सकते हैं, ठीक है ना। MPPSC की Prelims की तैयारी के लिए आपको फ्री में पूरा का पूरा मौका मिलने वाला है। 20 क्वेश्चंस 20 मिनट्स में analysis by top educators every night 8:30 PM, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा MPPSC prelims, constable, sub inspector, इसकी पूरी फ्री में आप यहाँ पर पूरी प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही में आपको <clears throat> करना क्या होगा इसमें, आपको सबसे पहले आपको मैंने बता दिया है Unacademy का जो ऐप है वो इंस्टॉल करना पड़ेगा। Download the Unacademy learner app, ठीक है। जो लर्नर ऐप है वो आपको यहाँ पर इंस्टॉल करना है। Use code to unlock free plan, इसका जो कोड है, कोड मैंने आपको बता दिया। कोड क्या है, हरदयाल सिंह कुशवाहा, HARDAYALKUSHWAHA सॉरी कैपिटल में जो है HARDAYALKUSHWAHA, ये सामने आपके लिखा हुआ है, यही कोड आपको डालना है। उसके बाद में अनलॉक का बटन आपको दबाना है। प्रोसेस ये रहेगी, आपको MPPSC सिलेक्ट करना है, फिर स्टेट पीसीएस, स्टेट पीएससी को सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर MPPSC vyapam सिलेक्ट करना है। MPPSC स्टेट पी एस सी, फिर उसके बाद में MPPSC Vyapam select करना है। फिर उसके बाद में अगला ऑप्शन आएगा, वहां पर आपको रेफरल कोड डालकर, ठीक है ना, Free Plan को अनलॉक करना है, ठीक है। तो ये this is the all process about the free classes, ठीक है ना। So with the Unacademy you can crack any one of the MPPSC and Vyapam exam. So let's crack it, okay.
लीजिए आगे अगला क्वेश्चन आपके सामने, नौवां क्वेश्चन, निम्न में से इनपुट इकाई कौन सी, यानी कि इनपुट की जो इकाई है इनमें से कौन कौन सी है, कौन सी है या फिर एक है या सभी है, ये बताना है आपको। माउस, कीबोर्ड, स्कैनर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से सही उत्तर कौन सा होगा मेरे मित्रों? तो इसमें से सही उत्तर है वो है चौथा नंबर, यानी कि इनमें से ये सभी जो हैं ये इनपुट की इकाई हैं, यानी कि माउस को भी इनपुट डिवाइस बोलते हैं, कीबोर्ड को भी इनपुट डिवाइस बोलते हैं और स्कैनर भी, यानी कि ये तीनों जो पेरिफेरल्स हैं कंप्यूटर से जुड़े हुए, इन सभी से इनपुट किया जाता है। यानी कि किसी भी चीज़ को इनपुट करने के लिए माउस को भी बोलते हैं इनपुट डिवाइस, कीबोर्ड से भी इनपुट, कीबोर्ड से भी कुछ ना कुछ टाइप करते हैं, दैट मीन्स वो अपन इनपुट दे रहे हैं। तो स्कैनर भी इनपुट देता है, इसकी स्कैन होता है। तो all these are part of the input device, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया, एक किलोबाइट में वन केबी में कितने बाइट के बराबर होता है, यानी कि वन केबी इक्वल टू कितना होता है ये पूछा है इसमें। ऑप्शन है आपके सामने दस सौ चौबीस बाइट, दस सौ चौबीस मेगाबाइट या दस सौ चौबीस गीगाबाइट या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है मेरे दोस्तों क्या होगा इसका सही उत्तर? तो इसका सही उत्तर है दस सौ चौबीस megabyte. This is the correct answer. देखिए ये सारे questions constable, Madhya Pradesh constable, Madhya Pradesh jail Prahari है ना, और मध्य प्रदेश की जो पटवारी का एग्जाम होता है और साथ ही साथ में मध्य प्रदेश एसआई, उन सभी में Computer GK की क्विज बहुत, मध्य प्रदेश में कंप्यूटर का जीके पार्ट बहुत आता है, ठीक है ना। साथ ही साथ में MPPSC और मध्य प्रदेश एसआई, तो इसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वाला आपकी एमसीक्यू सीरीज होने वाली है। तो वीडियो के हर पार्ट को आप जरूर देखें, लगातार आएंगे ये और रेगुलर मैं इसको कंटिन्यू रखूंगा जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्यूटर से रिलेटेड होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया अपना दसवां क्वेश्चन, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये आ गया अगला क्वेश्चन आपके सामने, ग्यारहवां क्वेश्चन, वन मेगाबाइट में कितने बाइट के बराबर होती है? दस सौ चौबीस के बी, दस सौ चौबीस एम बी या दस सौ चौबीस जी बी या फिर दस सौ चौबीस टी बी। तो इसका जो सही उत्तर क्या है बताइए? वन मेगाबाइट यानी कि वन एम बी इक्वल टू कितना होता है ये आपको बताना है। आप में से कोई विद्यार्थी अगर जानता है तो डेफिनेटली कमेंट के माध्यम से मेरे को इसका आंसर दें। तो देखिए one M B equal to ten twenty four K B, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए जो वन बाइट, वन बाइट कितनी, कितने के बराबर होती है? वन बाइट होती है एट बिट के बराबर, एट बिट, ठीक है ना। इसी तरीके से एट बिट बराबर वन बाइट होता है। और वन एम बी जो होता है, वन के बी, वन के बी जो होता है वो कितने, कितने के बराबर होता है? टेन ट्वेंटी फोर एम बी के बराबर, टेन ट्वेंटी फोर बाइट्स, बाइट्स के बराबर वन के बी होता है। और वन एम बी, जो वन एम बी होता है वो कितने होता है? टेन ट्वेंटी फोर के बी के बराबर होता है। तो ये पूरा का पूरा पैरेलल मैंने आपको बताया, one byte equal to eight bit, ठीक है ना, एट बिट के बराबर वन बाइट होता है। वन के बी बराबर टेन ट्वेंटी फोर बाइट होती है और वन एम बी बराबर टेन ट्वेंटी फोर के बी होता है। तो ये इसका सही मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये आ गया अगला क्वेश्चन बार बार, वन गीगाबाइट, ये जीबी लिखा हुआ है, वन जीबी कितने बाइट के बराबर होते हैं? यह ऑप्शन है आपके सामने, टेन ट्वेंटी फोर के बी, ठीक है, ten twenty four M B, ten twenty four G B या फिर टेन ट्वेंटी फोर टी बी। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या होगा ये आपको बताना है। वन जी बी बराबर, वन जी बी बराबर कितना होता है? वन जी बी बराबर होता है ten twenty four M B, ten twenty four M B equal to one G B. तो this is the correct answer, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन में आपको और अच्छा क्वेश्चन और, और सभी कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन मिलने वाले हैं। कंप्यूटर में प्रयुक्त आईसी चिप बनते हैं, जो आईसी चिप बनते हैं कंप्यूटर में वो किसके होते हैं, ये इसमें भी पूछा गया है। क्रोमियम से बने होते हैं या फिर आयरन ऑक्साइड के बने होते हैं, सिल्वर से बने होते हैं या फिर सिलिकॉन से बने होते हैं। सारे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल इसको इस तरीके से रट लेना है कि कंप्यूटर में बने हुए जो आईसी चिप है वो किससे बनते हैं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है सिलिकॉन से बने होते हैं। तो this is the right answer. Silicon से बने हुए होते हैं कंप्यूटर के जो आईसी चिप, यानी कि जो प्रोसेसर होता है, जो प्रोसेसर होता है वो बनता है किससे? सिलिकॉन से बनता है, जिससे कि कंप्यूटर के जितने भी जो कैलकुलेशन होते हैं वो प्रोसेसर के द्वारा होते हैं। तो वो जो आईसी चिप है वो सिलिकॉन से बनते हैं, ठीक है। लीजिए अगला क्वेश्चन आ गया फोर्टीन क्वेश्चन। इंटरनेट के पते पर जो एच टी टी पी लिखा रहता है, एच टी टी पी से ही वेबसाइट खुलती है ना, तो उसका जो सही फुल फॉर्म क्या है, ये फुल फॉर्म पूछा है, ठीक है ना, ये आपको कंफ्यूज नहीं होना है, फुल फॉर्म पूछा है, ये हिंदी में पूरा तरीके से लिखा हुआ है। फुल फॉर्म क्या है? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है ना, hyper text, hyper transfer text protocol या, या फिर हाइब्रिड हायर, ये हायर लिखा हुआ है, ठीक है ना, higher higher hybrid text transfer protocol या फिर हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो इसका जो सही उत्तर है वो कौन सा होगा? तो इसका सही उत्तर होगा नीचे वाला, hyper text transfer protocol. This is the correct answer. याद रखिएगा, एच फॉर हाइपर, ठीक है ना, text for T for text, ठीक है ना, और टी फॉर ट्रांसफर और पी फॉर प्रोटोकॉल। तो H T T P, H T T P जो है इसका फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है ना। ये किसी भी वेबसाइट को ओपन करने के लिए उसका जो पाथ बनाते हैं उसमें एच टी टी पी लगा होता है, आपने देखा होगा एच टी टी पी इस तरीके से बना होता है, फिर U U U W W W W और फिर बाद में उस साइट का नाम होता है साइट डॉट कॉम, ठीक है ना, इस तरीके से होता है ना। तो ये होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है ना, ये किसी भी वेबसाइट के पते को दर्शाता है, ठीक है। ये आ गया पंद्रहवां क्वेश्चन आपके सामने। किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम को बच्चों के द्वारा प्रयुक्त भाषा कौन सी होती है? बेसिक, जावा, लोगो या फिर पायलट? तो बताइए इसका आंसर क्या सही है। अगर आपको पता है तो कमेंट के माध्यम से आप मेरे को बताएं। इसका जो आंसर सही है वो है logo, C, this is the correct answer, ठीक है। लोगो जो भाषा है ये कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों के द्वारा प्रयुक्त जो भाषा होती है वो लोगो भाषा होती है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये आ गया अगला क्वेश्चन। एक स्वाय निजी कंप्यूटर जो कि आप अपनी गोद में रखने के लायक एक छोटा सा होता है, ठीक है, आप अपनी गोद में रख लेते हैं, you can carry air anywhere in the area, कहीं पे भी ले जा सकते हैं। क्या कहलाता है वो बताइए? Main frame computer, notebook computer, work station या फिर पीडीए। देखिए बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चंस अभी साथ में हैं, तो इसका जो सही उत्तर है आप आसानी से बता सकते हैं, नोटबुक कंप्यूटर। नोटबुक जो कंप्यूटर होता है उसको आप कहीं पे भी ले जा सकते हैं, अपने गोद में रख के भी आप अपना काम कर सकते हैं। तो this is the correct answer. यह आ गया अगला क्वेश्चन आपके सामने। कोडांतर एक प्रोग्राम है, वह निम्नलिखित में से किससे प्रोग्राम का रूपांतरण है? मशीन से निम्न स्तर तक, या निम्न स्तर से उच्च स्तर तक, या फिर उच्च स्तर से कोडांतर तक, या फिर कोडांतर से मशीन तक। ये बताइए इसका आंसर क्या है। देखिए बहुत ही ज़्यादा शुद्ध भाषा में लिखा हुआ है, तो इसका जो सही उत्तर है वो है फोर्थ वन, कोडांतर से मशीन तक, ठीक है ना। ये एक उसका प्रोग्राम का रूप है, इसको आपको ऐसे ही याद रखना। कोडांतर यानी कि कोडिंग, कोडिंग से मशीनी, मशीन कोड, यानी कि जो कोड होते हैं वो कोड इंग्लिश में होता है, उसके बाद में उसको मशीन लैंग्वेज में, मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। मशीन लैंग्वेज कौन सी कहलाती है? मशीन लैंग्वेज कहलाती है जीरो एंड वन के फॉर्मेट में, ठीक है ना, बाइनरी लैंग्वेज में होती है, तो उसमें कन्वर्ट करता है, वो एक प्रोग्राम होता है। तो कोडांतर से मशीन तक को निम्नलिखित में से किस प्रोग्राम से रूपांतर, कौन से प्रोग्राम से रूपांतरण करता है, तो वो ये है, ठीक है ना। This is the correct answer. ये आ गया अगला क्वेश्चन अठारहवां, मल्टी प्रोसेसिंग क्या होती है? एक प्रोसेसर द्वारा, एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा, बिना किसी प्रोसेसर के या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है वो कौन सा है आप बताएँ। तो इसका जो सही उत्तर है, देखिए मल्टी प्रोसेसिंग यानी कि मल्टी प्रोसेसिंग, एक से अधिक जो प्रोसेस होती है उसे मल्टी प्रोसेसिंग होती है, तो एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा वो मल्टी प्रोसेसिंग कहलाती है। तो this is the correct answer, multi processing system, ठीक है। ये आ गया अगला क्वेश्चन, उन्नीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ऑप्टिकल मेमोरी है कौन सी है? Bubble memory, floppy disk, CD ROM या फिर कोर मेमोरीज। तो कौन सा उसका उत्तर सही होगा? तो इसका उत्तर सही है सीडी रोम। सीडी रोम जो होती है वो ऑप्टिकल मेमोरीज कहलाती है, ये आपको याद रखना। और आ, इसको ये रीराइटेबल भी होती है और नॉन राइटेबल भी होती है, यानी कि सिंगल राइट भी होती है। एक बार राइट करती है तो वो रोम कहलाती है और एक होती है रीराइटेबल सीडी रोम, ठीक है। तो दोनों तरीके की रोम आती है। तो सीडी रोम जो होती है वो ऑप्टिकल मेमोरी कहलाती है, ठीक है। ये आ गया अगला क्वेश्चन, सीपीयू में कंट्रोल, मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होता है? बताएं आपको, माइक्रो प्रोसेसर, आउटपुट या फिर अर्थमेटिक और लॉजिक यूनिट। बताइए कौन सा यूनिट इसमें होता है तीसरा। देखिए इसका जो सही उत्तर है वो है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, ठीक है ना। ये होता है तीसरा यूनिट है। सीपीयू होता है, ठीक है ना, सीपीयू, उसके बाद में मेमोरी होती है, ठीक है। मेमोरी के बाद में थर्ड पार्ट जो होता है वो होता है अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, यानी कि ए एल यू, इसको ए एल यू बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है ना। तो ये तीनों पार्ट होते हैं, तो इसका सही उत्तर है अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, ये यूनिट बोलते हैं इसको, ठीक है। तो this is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया इक्कीसवां, सीपीयू के एएलयू में होते हैं, क्या होते हैं? RAM space, register, byte space या इनमें से कोई नहीं। पता है इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है सेकंड वन, रजिस्ट्रार जो होते हैं, रजिस्ट्रार से बना होता है एएलयू। सीपीयू के एएलयू में जो एएलयू जो फॉर्मेट होता है वो रजिस्ट्रार उसमें होते हैं, तो रजिस्ट्रार से बनता है ये एएलयू। तो this is the correct answer.
अगला क्वेश्चन आ गया, गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? यानी कि कैलकुलेशन और जो तुलना की जाती है किसी चीज से, ठीक है ना, कैलकुलेशन किया जाता है और कंपैरिजन जो किया जाता है उसके लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग होता है? ऑप्शन है आपके सामने डिस्क यूनिट, मॉडेम, एएलयू या फिर कंट्रोल यूनिट। तो इसका जो उत्तर है वो कौन सा सही होगा? तो इसका उत्तर है थर्ड वन, एएलयू। एएलयू यानी कि अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। यही जो पार्ट है जो कि गणना और तुलना दोनों ही करता है, यानी कि कैलकुलेशन एंड कंपैरिजन का जो पार्ट है उसका प्रोसेस जो करता है वो एएलयू करता है। यानी कि मैथमेटिक टर्म्स का जो भी कैलकुलेशन होता है वो अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट का जो पार्ट है यही करता है। तो this is the correct answer. आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं Unacademy के बारे में। Unacademy जो कि आपके लिए लाया है MPPSC और vyapam के लिए एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म, जिससे कि आप MPPSC और vyapam के सभी एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हैं। वो किस तरीके से देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पर आपको डेली लाइव क्लास मिल रही है, साथ में प्रैक्टिस और रिवाइज, यानी कि प्रैक्टिस भी आप कर सकते हैं Unacademy के प्लेटफॉर्म पे और साथ ही साथ में आप यहाँ पर रिवाइज कर सकते हैं। लर्न एनी टाइम एनीवेयर, यानी कि आप कभी भी और कहीं पे भी Unacademy, Unacademy के ऐप के द्वारा पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ में आपको Unacademy क्या दे रहा है ये भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। सबसे बड़ी बात, Unacademy आपको free plan, free plan by the Unacademy, यानी कि आप Unacademy पर MPPSC और vyapam की जो पढ़ाई है, जो कि एग्जाम है, सारे एग्जाम्स को आप फ्री में पढ़ सकते हैं। Choose to study from 50 top educators, ठीक है ना, जो 50 टॉप एडुकेटर्स Unacademy से जुड़े हुए हैं वो उनमें से आप चूज कर सकते हैं। और उसमें क्या, 500 free live classes every week, हर हफ्ते आपको 500 से अधिक लाइव क्लास मिलने वाली है with the doubt clearing session, यानी कि आपको लाइव डाउट क्लियरिंग भी होगा। जो भी आपके पास आपके माइंड में कंफ्यूजन हो रहा है, कोई डाउट हो रहा है, तो लाइव क्लास को आप अटेंड करेंगे तो उसी टाइम आप लाइव उसके डाउट भी क्लियर कर पाएंगे। साथ ही साथ आपको मिल रहा है वीकली फ्री मॉक टेस्ट, ठीक है ना, हर हफ्ते आपको एक मॉक टेस्ट भी यहाँ पर कंडक्ट कराया जाएगा जो कि फ्री में होगा, यानी कि Free Plan में आपको बहुत कुछ मिलने वाला है Unacademy पर। Free Live Quiz सब फ्री है, ठीक है। 20,000 से ज़्यादा यहाँ पर क्वेश्चंस बैंक है जिसके थ्रू आप लाइव क्विज अटेंड कर सकते हैं। यहाँ पर T twenty free live quiz जिसमें कि 20 क्वेश्चंस मिलते हैं आपको 20 मिनट में, और 8 बजे आपको इस पेपर का एनालिसिस मिलता है, ठीक है। आपको करना क्या होगा उसके लिए, कुछ नहीं, सिंपल सा है, आप अपने मोबाइल को उठाइए और उसमें Unacademy का जो लर्नर ऐप है वो आप उसमें डाउनलोड करना है। उसके बाद में आपको use code to unlock free plan, यानी कि जो Free Plan है उसको अनलॉक करने के लिए आपको कोड का उपयोग करना पड़ेगा। कोड क्या है? HARDYALKUSHWAHA। जैसे ही आप इसका यूज करके अनलॉक बटन को प्रेस करेंगे, ये जो प्लान है, Free Plan जो है वो अनलॉक हो जाएगा। स्टेप क्या होगा? What are you preparing for it, यानी कि आप किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं वो सबसे पहले यहाँ पर सिलेक्ट करना है MPPSC। Then go for the next option state PSC, ठीक है ना। स्टेट पीएससी जैसे सिलेक्ट करेंगे आप, अगला ऑप्शन आपको MPPSC एंड vyapam चूज करना है। फिर नेक्स्ट ऑप्शन आएगा, उसमें आपको रेफरल कोड डालकर अनलॉक का जो बटन है उसको क्लिक करेंगे आप, देन ये जो प्लान है ये अनलॉक हो जाएगा, ठीक है ना। अब चलते हैं अपन बैच जो कि प्लस बैचेज है, यानी कि Unacademy के जो प्लस सब्सक्रिप्शन प्लान्स हैं उसके बारे में आपको इसमें बताना चाहता हूं। देखिए फ्री प्लान्स में आपको बहुत कुछ मिलेगा, लेकिन प्लस प्लान में आपको वो सारी ची-, सारे कोर्सेज मिलेंगे जो कि आप एक्चुअल में पढ़ना चाहते हैं, यानी कि extra if you want to, uh, take some learning from the Unacademy then you will choose the plus batches. देखिए plus batches for all-round preparation, यानी कि ऑलराउंड प्रिपरेशन के लिए आपको ये प्लस बैचेज Unacademy आपके लिए दे रहा है। क्रैक Prelims 2020 जो MPPSC, MPPSC का जो अभी नोटिफिकेशन आया है 2020 का, 2020 का जो नोटिफिकेशन आया है, उसकी तैयारी के लिए आपको यहाँ पर ये प्लस बैचेज लेने हैं, ठीक है ना। With the choose your own your batch which suit your preparation best, यानी कि आप अपने हिसाब से अपना बैच यहाँ पर चुन सकते हैं। करना इसमें आपको क्या-क्या मिलने वाला है, 60 डेज लाइव crash course, ठीक है ना। Rev-, revise theory during the day, यानी कि डे में आपको यहाँ पर revision मिलने वाला है और साथ में जो प्रैक्टिस लाइव एमसीक्यू है वो नाइट में मिलने वाले है, यानी कि दिन में आप पूरी पढ़ाई कीजिए और रात में आप उसकी जो प्रैक्टिस लाइव एमसीक्यू यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की आपको यहाँ पर लाइव क्लास रात में मिलेगी, ठीक है ना। लाइव एमसीक्यू revision बैच, ठीक है ना, 3 days topic wise live practice session, ठीक है। Dedicated live doubt clearing batches, weekly 12 session, 2 hours daily subject wise. Recorded batch, यहाँ पर देखिए आपको Recorded जो बैचेज हैं जो पहले से रिकॉर्ड पड़े हुए हैं वो आपको पूरे मिलने वाले हैं with the live doubt clearing, यानी कि Recorded बैच देखिए उसके बाद में, बाद में इसका पूरा का पूरा आपको लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन भी कंडक्ट कराया जाएगा। Complete revision at your own pace, यानी कि अपने हिसाब से आप अपनी उसका revision कर सकते हैं। आप जब चाहें उस वीडियो को पॉज कर सकते हैं और जब चाहें उसको रन कर सकते हैं, ठीक है। तो पूरा का पूरा आप अपने हिसाब से ही ये पूरे Recorded बैच को देख सकते हैं। Foundation pre mains MPPSC बैच ये चालू होने वाला है कब? 5 जनवरी से। 5 जनवरी से ये भी स्टार्ट होने वाला है, तो ज़्यादा देर नहीं लगानी है। Go and get the plus subscription in Unacademy app.
Prelims completion by March, देखिए Prelims की जो तैयारी है इस बैच के द्वारा आपको मार्च तक पूरी तैयारी Unacademy कर देगा, ठीक है ना। ट्वेंटी प्लस यहाँ पर देखो इस बैच के लिए twenty plus prelim mock test practice के लिए मिलने वाले हैं। बीस हजार से अधिक क्वेश्चन बैंक है जिसमें कि आप डेली प्रैक्टिस कर सकते हैं। पीडीएफ revision नोट्स मिलेंगे हर क्लास के, जितनी भी क्लास आप ज्वाइन करेंगे उन सबकी आपको पीडीएफ नोट्स मिलने वाले हैं जिससे कि आप revision कर पाएंगे। जिन विद्यार्थियों ने MPPSC मेंस क्लियर कर लिया है, वो प्री क्लियर कर लिया है 2019 का, उन सब के लिए यहाँ पर मेंस के revision batch with answer writing practice already running, ठीक है ना, पहले से ये चालू हो चुका है, तो उसको आप फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। जो MPPSC प्री क्लियर कर चुके हैं 2019 का, तो उन सब के लिए एक सुनहरा मौका है ये मेंस की तैयारी करने का Unacademy पर, ठीक है। Prelims क्लियर करने के लिए ये रामबाण इलाज है, ठीक है ना। Prelims करने के, क्लियर करने के लिए ये एकदम रामबाण कोर्स जो कि कब शुरू हो रहा है, ये 4 जनवरी 2021 से। ये बहुत ही अच्छे से आपको पूरी की पूरी तैयारी करने वाला है, क्योंकि Prelims की तैयारी यहाँ पर बहुत ही अच्छे से Unacademy आपको करवाएगा। अभी ज्वाइन कीजिए ultimate sixty days, sixty days crash course, ठीक है ना, फ्री। यहाँ पर revise theory during the day, जैसे कि आपको पहले बता चुका हूँ, रिवाइज करेंगे थ्योरी को और नाइट में लाइव MCQ series यहाँ पर कंडक्ट कराई जाएगी। Twenty plus mock test already live and full length test every day, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा अभी आपको 60 डेज का ये 4 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, तो ये पूरा का पूरा आपको जानकारी इसमें आपको मैंने दे दी है। अब आगे चलते हैं, आगे Unacademy आपको और क्या-क्या प्रोवाइड करवा रहा है। क्या आप अपनी गति से revision करना चाहते हैं, यानी कि आपकी जो स्पीड है, आप स्लो पढ़ना चाहते हैं, फास्ट पढ़ना चाहते हैं, आपका अपना खुद का एक मैग्नीट्यूड है, तो उस हिसाब से आप पढ़ाई करना चाहते हैं, तो आप अभी ज्वाइन कीजिए Recorded complete revision batch, ठीक है। इसमें आपको क्या मिलने वाला है, complete prelims revisions with 270 recorded classes, है ना। Clear your doubt in live class 2 hours daily, यानी कि पहले तो आप इससे पूरा revision कीजिए, revision करने के बाद में आपको लाइव क्लास मिलेगी यहाँ पे कि आप सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। क्या आप ऑलरेडी revision कर रहे हैं, यानी कि पहले से आप revision कर रहे हैं, तो अभी आप एनरोल कीजिए लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन में, ठीक है ना। अपनी तैयारी मजबूत कीजिए। आप इस लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन में तुरंत इसमें एनरोल कीजिए और अपनी जो तैयारी है, जो भी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सबको आप इससे मजबूत कर सकते हैं। Live, live doubt clearing session, ठीक है ना, वीकली हर हफ्ते आपको 12 सेशन मिलेंगे जिसमें कि आप हर सब्जेक्ट वाइज यहाँ पर डाउट क्लियर कर पाएंगे।
क्या आप MPPSC की तैयारी शुरू करने के लिए सोच रहे हैं? तो अभी ज्वाइन कीजिए 10 मंथ का फाउंडेशन बैच। MPPSC जो प्री है, प्री का अभी नोटिफिकेशन आ गया है, उसके एग्जाम्स की तैयारी करने के लिए आप सोच रहे हैं तो Unacademy आपके लिए लाया है ये एक मेगा बैच, अभी जल्दी स्टार्ट होने वाला है। कब? 5 जनवरी को। तो इसको आप ज्वाइन कीजिए। इसमें आपको प्रीलिम कोर्स का पूरा का पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा मार्च तक, यानी कि मार्च तक कंप्लीट हो जाएगा। और इसका एग्जाम कब है? 11 अप्रैल को। तो आप इसको तुरंत ज्वाइन कीजिए और इससे आप पूरा का पूरा MPPSC Prelims की तैयारी आपकी कंप्लीट हो पाएगी। किससे? Learn with the top educators. All these the top educators who will educate you about the MPPSC Prelims. So don't get delay and get the subscription about that mega batches who has been started, going to be start 5th January 2021. और जो विद्यार्थी, ठीक है ना, जो विद्यार्थी MPPSC Prelims क्लियर कर चुके हैं वह अपने सपनों को साकार कर सकते हैं Unacademy के द्वारा, जिसमें कि कोर्स स्वप्न पूर्ति कोर्स चालू हो गया है, जो पूरा हिंदी मीडियम में होगा और इसमें कंप्लीट MPPSC मेंस की प्रिपरेशन करवाई जाएगी और सभी जितने भी सब्जेक्ट हैं उस पर आंसर राइटिंग का प्रैक्टिस करवाने वाले हैं, जो कि 35 दिन में पूरा कंप्लीट होने वाला है। ये पूरा का पूरा आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अभी आप ज्वाइन कर सकते हैं इस कोर्स को। Unacademy पर जो टॉप एडुकेटर्स हैं वो आपको 6 साल से अधिक का यहाँ पर एक्सपीरियंस रखते हैं। शुभम गुप्ता जी, अभिषेक कुमार सिंह जी, हरि सिंह राजपूत जी, अमित सिंह शुक्ला जी, सब आपको बहुत ही अच्छा पढ़ाएंगे। स्ट्रेटेजिक ओरिएंटेशन लेने वाले हैं शुभम गुप्ता जी। 6 साल का जो एक्सपीरियंस, टीचिंग एक्सपीरियंस है हिस्ट्री का, हरि सिंह राजपूत जी को आपको हिस्ट्री पढ़ाने वाले हैं। 5 से अधिक साल का एक्सपीरियंस रखते हैं अभिषेक कुमार सिंह जी, जो कि आपको जियोग्राफी पूरा पढ़ाने वाले हैं। अमित शुक्ला जी की तरफ से आपको पूरा 5 साल का एक्सपीरियंस मिलेगा और वो आपको पढ़ाएंगे कंप्यूटर की पूरी की पूरी क्लासेस आपकी लेने वाले हैं Unacademy पर। तो these are the top educators who has been a very good experience about the teaching sector. How to get Unacademy subscription, आपको Unacademy का सब्सक्रिप्शन किस तरीके से लेना है ये आपको मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ। सबसे पहले आप Unacademy के MPPSC Vyapam का जो सेक्शन है उसमें जाइएगा, उसको सिलेक्ट कीजिए। देन उसके बाद में प्लस को सिलेक्ट कीजिए। फिर उसके बाद में जैसे ही प्लस का ऑप्शन आएगा, you will get the get subscription button. इसको आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप सीधे के सीधे अगले ऑप्शन पर पहुंच जाएंगे। जैसे अगले पर पहुंचेंगे आपको MPPSC Vyapam subscription के पूरे के पूरे फी चार्ट यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो जैसे ही आप ये सारे फी चार्ट में से जो भी कोर्स सेलेक्ट करेंगे उसमें आप रेफरल कोड 10% का जो डिस्काउंट है, 10% डिस्काउंट आपको डायरेक्ट मिलेगा अगर आप HARDYALKUSHWAHA रेफरल कोड का उपयोग करेंगे। तो अभी तुरंत आप Unacademy के इस प्लस सब्सक्रिप्शन को सब्सक्राइब कीजिए for MPPSC and other Vyapam examinations, ठीक है। और ये रेफरल कोड आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप कॉपी करके इसका उपयोग कर सकते हैं। टोटल आपका कैपिटल में रहेगा, HARDYALKUSHWAHA, ये जरूर ध्यान रखिएगा, कैपिटल लेटर में आपको पूरा लिखना है। उसके बाद में आपको प्रोसीड बटन दबाना है, तो जो भी कोर्स की फीस है उसमें से सीधे-सीधे आपका 10% का डिडक्शन हो जाएगा। So hurry up, down Unacademy app now and crack MPPSC and Vyapam's all exams. तो let's crack it. चलिए आ गया अगला क्वेश्चन आपके सामने। एक हेयर ड्राई, एक हार्डवेयर डिवाइस जो डेटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है। देखिए अर्थपूर्ण यानी कि, ठीक है, तो वो क्या है? प्रोसेसर, इनपुट डिवाइस, प्रोग्राम या फिर प्रोटेक्टर। कौन सा आंसर इसका सही होगा? क्वेश्चन को समझिए आप, क्वेश्चन क्या है? एक हार्डवेयर डिवाइस के बारे में बताना है जो कि डेटा को एक पूरी तरीके से अर्थपूर्ण जो इन्फॉर्मेशन है उसमें इसको परिवर्तित करता है। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा प्रोसेसर, ठीक है ना, processor is the correct answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आ गया, प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग हैं, कौन-कौन से हैं तीन मुख्य भाग? एएलयू, कंट्रोल यूनिट और रैम, या फिर एएलयू, कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर, या फिर कैश, कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर है वो कौन सा इसका सही होगा ये आपको बताना है। तो इसका जो सही उत्तर है मेरे मित्रों वो सेकंड वाला इसका सही उत्तर है। इसको आप ध्यान से पढ़ लीजिए, जो कि लिखा हुआ है एएलयू यानी कि अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट और कंट्रोल यूनिट, ठीक है ना, कंट्रोल यूनिट यानी कि सीयू और रजिस्टार, ठीक है ना, ALU, सीयू एंड रजिस्टार, ठीक है ना। ये तीनों पार्ट जो होते हैं ये प्रोसेसर के मेन पार्ट कहलाते हैं, जिससे कि पूरी प्रोसेसिंग होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने, सीपीयू और आईओ यानी कि इनपुट आउटपुट के बीच सिग्नल का मूवमेंट कौन नियंत्रित करता है? Control unit, ALU, memory unit या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर कौन सा सही है आप बताएँ मेरे को। तो इसका जो सही उत्तर है वो है कंट्रोल यूनिट, ये इसका सही उत्तर है, ठीक है ना। जो सीपीयू है और इनपुट आउटपुट डिवाइस है, ठीक है ना, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और इनपुट आउटपुट जो डिवाइस है उसके सिग्नल्स की जो मूवमेंट को नियंत्रण करने वाला जो, जो पार्ट है वो है कंट्रोल यूनिट यानी कि सीयू। सीयू जो होता है वो इन दोनों के बीच में सिग्नल का मूवमेंट को कंट्रोल करता है, ठीक है। तो अभी मैं आपको जो बताया था Unacademy के बारे में, MPPSC और vyapam की जो Free Plan है, बहुत ही प्यारे प्लान है ये। फ्री में आप फ्री में क्लास को अनलॉक कर सकते हैं, कोड डालना है आपको HARDYALKUSHWAHA, ठीक है ना। ये कोड डाल के आप जितनी भी विद्यार्थी स्टूडेंट MPPSC और vyapam के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, वो ये पूरे की पूरे हज़ार से अधिक लाइव क्लास और, और हंड्रेड से ज़्यादा Free Test और क्विज, और यहाँ पर पढ़ाने वाले पचास से अधिक टॉप एडुकेटर्स, जिनसे कि आप MPPSC और vyapam के जितने भी एग्जाम हैं सभी की तैयारी कर सकते हैं। तो आप ज़्यादा समय ना लगाएँ। देखिए MPPSC, MPSI, MP LI यानी कि लेबर इंस्पेक्टर और MP Police जो कांस्टेबल की तैयारी कर रहा है, या फिर जेल प्रहरी के अभी एग्जाम हो गए हैं लेकिन दोबारा भी होंगे, तो जितने भी विद्यार्थी हैं जो कि इन सभी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो पटवारी का एग्जाम भी हो, ठीक है ना, उन सभी के लिए आपको पूरी की पूरी क्लासेस यहाँ पर MPPSC vyapam के Free Plan में मिलने वाली है। तो आप तुरंत अभी Unacademy का ऐप इंस्टॉल कीजिए और उसमें HARDYALKUSHWAHA रेफरल कोड डालिए, देन उसको आप अनलॉक कर लीजिए, ठीक है ना। और साथ ही साथ में इसमें आपको क्विज खेलना बहुत जरूरी है। First you will play the quiz, then the आप उसके बाद में इस HARDYALKUSHWAHA से अनलॉक कर सकते हैं, ठीक है ना। तो क्विज का जो कोड है वो आपको मिल जाएगा। मेरा जो चैनल है स्टडी कॉन्सेप्ट, इसका एक व्हाट्सएप ग्रुप भी आप मैंने बनाया हुआ है, तो उस व्हाट्सएप ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हैं। मैं व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है, वहाँ से आप कॉपी कर दीजिए, कॉपी करके वहाँ से उस लिंक को क्लिक करके you can join that WhatsApp group. तो वहाँ से आपको क्विज पूरी मिल जाएगी। उस क्विज को जैसे आप प्ले करेंगे Unacademy की, you will be the active user, और उसके बाद में आप HARDYALKUSHWAHA डाल के फ्री क्लास को अनलॉक कर देंगे, ठीक है ना। उससे अनलॉक हो जाएगी आपकी फ्री क्लास। फ्री क्लास बिना रेफरल कोड के और बिना क्विज खेले that will not be activated, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, you will be activated by the quiz and the referral code, ठीक है। तो thank you so much to joining my computer GK class, ठीक है ना। अगली क्लास फिर मिलने वाली है आपको, उसमें भी अगले 25 क्वेश्चंस होंगे, तो उसको भी आप देखिएगा और देखना ना भूलिए। और साथ ही साथ में मेरे स्टडी कॉन्सेप्ट चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि आपको जितने भी वीडियोज मैं बना रहा हूँ, MPPSC के भी इसमें वीडियोज आ रहे हैं, MPSI के भी आ रहे हैं और madhya pradesh constable की भी सीरीज चल रही है। तो पूरी की पूरी इन सीरीज को देखने के लिए आप लगातार जुड़ने के लिए मेरे चैनल को ऑल नोटिफिकेशन के साथ में सब्सक्राइब कर लें। तो thank you so much all student, फिर मिलते हैं अगली क्लास के साथ में।